डेली कनेडियन न्यूज बुलेटन इन हिंदी एंड उर्दू, अउनली अट्रैक टीवी मैं हूँ कौकप पारू की सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज है नाइन्स अपने पुराने हरीव के मुश्किलाथ से दो-चार होने के बावजूद टॉरंटो रैप्टर्स की साक्रा मैंटो किंग्स की हिमार किसी भी वक्त कमबैक का इशारा दे दिया जी टीए के शेहरी सर्द मौसम का सामना करने के लिए तयार हो जाएं माहरी ने दरज रारत मनफी एक डिगरी सैंटि ग्रेट तक जाने की पेश कोई कर दी कैनेडा के मुख्तलिफ शेहरों में पीने का पानी गहर मयारी गहर मयारी पानी वैंकोवर्शिटी के आहम मकसद में रुकावज बन गया एंड्रियो शेयर तनहा हो रहे हैं वोगामी अख़वार ने दावा किया कि उनकी पार्टी के लोग उने छोड़ रहे हैं एरान ने अमरीका की नई पाबंदियों को एरानी कौम के मुकावने में नकामी पर उनकी जंजलाहट की अल्लामत करार दे दिया अमरीका का चीनी अशिया पर आएद अपने महसुलात में से चंद को हटाने पर होड़ अमरीकी मीडिया के मताबिक अमरीका तवको रखता है कि चीन गुजिश्टा माँ के मुजाकरात में किये गए अपने वादे पूरे करेगा हैडलाइनस आपने चौनी खबरों की तफसील चामिल करेंगे स्प्रेक के बाद um are you concerned about your future week what you to consider option Canada I'm a former canalization officer and a senior case island and observed the Canadians for 16 years I provide accurate assessment on rupees, I'll be happy to assist you in making Canada inaudit For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once, do it right. Swami Kashi Guru Ji का कहना है कि वो आपकी तमाम समस्याओं का हल जानते हैं. Swami Kashi Guru Ji is a specialist in bringing back your loved ones. He is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours. आपके depression, family, court problems और बेशुमार मसाइल के हलका दावा करते हैं. Swami Kashi Guru Ji से राप्ता कीजिये 647-765-6311 647-765-6311 Address 565 Markham Road, Scarborough कुछ बात करेंगे साक्रा मेंटो मखरिब में मायूसी का शिकार है और जबके टॉरन्टो रैप्टर्स का मुराल भी बुलन्द है. इसके बावजूद वो इस टीम के कमबैक के लिए पुरूमीद है. बसके चानेंगे इस रिपोर्ट में. टॉरन्टो रैप्टर्स अपने साब का हरीव को माजी की नजर से नहीं देख रहे. हालगे साक्रा मैंटो किंग्स अब शिकस खोरदा है. साक्रा मैंटो मखरिब में मायूसी का शिकार है. जबके टॉरंटो रैप्टर्स का मुराल भी बुलंद है इसके बावजूद वो इस टीम के कमबैक के लिए पूर उमीद है टॉरंटो रैप्टर्स के खिलाड़ी फ्रेड वेन वैलिट का कहना है कि वो बहुत खतरनाक है और हर कोई ये समझता है कि वो बाकी एक काविल टीम है छे साथ मुकाबलों में उनकी कारकरदगी अच्छी नहीं रही है ताहम ऐसा अक्सर होता है फ्रेड का कहना था कि हमारे नकते नजर से वो अब भी एक खतरनाक टीम है और वो एक बड़ी कामयाबी हासल करने की तयारियां कर रहे है कोई भी बड़ी टीम इस तरहां की सूरते हाद में बहुत खतरनाक साबित होती है वाज़े रहे कि टॉरंटो रैप्टर्स और साक्रामेंटो किंग्स दोनों एन्बी ए में एक दूसे के सक्त हरीब माने जाते हैं के रैंकिंग में दोनों टीमें एक दूसे को टक कर देती है खबर शामल करेंगे आपको वताएं जी टी ए के शेहरी तयार हो जाएं क्यूंके जी टी ए में रवा हफते सर्दी का अप्तदाई मौसम अपने रंग दिखाने जा रहा है हाल ये दिनों जी टी ए में बारिश के साथ बरफ़वारी भी मतवक्य है जी टी ए के शेहरी तयार हो जाएं क्यूंके जी टी ए में रवा हफते सर्दी का अप्तदाई मौसम अपना रंग दिखाने जा रहा है माहिरी ने मौसम याद के मुताबिक दर्जहरारत मनफी एक डिग्री सेंटी ग्रेड तक जा सकता है जबके सर्द हवाओं से उसका अहसास मनफी आट डिग्री सेंटी ग्रेड तक हो सकता है मौसमी अमूर के माहरीन के मताबिक बदलता मौसम शेहरियों को तफ्री के मौाकिवी परहम कर रहा है शेहरी इस मौसम को भरपूर तरीके से नजुआए कर सकते हैं हाल या दिनों जी टी ए में बारिश के साथ बर्फवारी भी मतवक्य है जिसमें जुमिरात के रोज शिद्द भी आ सकती है और चन्द इलाकों में दो सेंटी मीटर तक बर्फवारी हो सकती है मतवक्य मौसम के नतीजे में शेहरियों को सड़कों पर फिस्दन का सामना भी करना पड़ सकता है वाज़ रहे कि जीटिये में सर्दी के मौसम का बकाइदा आगास 21 दिसम्बर से होने जा रहा है वैंकवर से खबर शामल कर लेते हैं आगको बताएं वैंकवर सिटी 2020 तक दुनिया में सबसे ज़्यदा बहतरीन पीने का पानी पराहम करने वाला शेहर बनना चाहता है वैंकवर के मेर का कहना है कि हमने अपने अमले को इस हवाले से हिदाया दी है और उन लोगों से राप्ता करने को कहा है जिने इस मसले का सामना है दूसरी जाने बॉंट्रियाल में भी मुक्तलिफ स्कूलों में नल के पानी में सीसे की वाफर मिगदार पाई गई मिगिल युनिवर्सिटी की एक सिविल इंज्रिनिंग की तल्बा की जानिव से की जाने वाली तहकीक में ये बात सामने आई है जिन सीसे की लाइनों में पानी तवील अर्से से मौजूद होता है उन में सीसे की मिगदार पर जाती है ये बाद भी सामने आई है कि जादतर स्कूलों का मायार नहीं है अक्सर स्कूल में पानी टेस्ट नहीं किया जाता क्यूंकि सूबों को उसकी जरूरत नहीं होती ताहम कुछ स्कूलों में पानी की जाच के आमल शुरू किया गया है जिसमें ये बात सामने आई है कि वहां का पानी महभूद नहीं है जबके मुतलगा हुकाम को इस मसले पर संजीत की से गौर करने की जरूरत है कैनेडेन मीडिया के मताबक कन्सेवेटिव राहनमा के लिए अपने हामियों को जमा करना अब मुश्किल होता जा रहा है जब वो अपने क्रोकस के हवाले से एक आहम मीटिंग करने जा रहे हैं यो शेयर तेजी से तनहा होते जा रहे हैं कैनेडियन मीडिया के मुटाब एक कंजर्वेटिव रानुमा के लिए अपने हामियों को जमा करना मुश्किल होता जा रहा है जब वो अपने क्रॉकस के हवाले से एक आहम मीटिंग करने जा रहे हैं मुकामी अख़ार के एक रिपोर्ट के मताबक दो दर्जन के करीब कंजर्वेटिव एमपीज और कारकुनान की जानफ से शेयर से ला तालुगी का इजहार किया जा रहा है कुछ कंजर्वेटिव उमीदवार जिन्होंने छे से बारा माँ अपनी जिन्दगी पार्टी को दी उन्हें शेयर की जानफ से नहीं बुलाया गया जो कि किसी भी रहनुमा के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है रिपोर्ट में कहा गया है कि अगर शेयर ने मस्ले को संजीदगी से नहीं लिया तो उनकी मुश्किलात में इज़ापा हो सकता है जबके शेयर को सुरतिहाल का अंदाजा लगाने और इस बात को साबित करने की जरूरत है कि उन्हें पार्टी एजन्डे पर मुकमल कंट्रोल हासल है अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो लोग उन्हें छोड़ देंगे कुछ बात करेंगे तर्जिमान एरान वजारत खारजा सेयद अबास मुस्वी ने इरान के खिलाफ अमरीका की नई पाबंदियों के बारे में कहा کہ امریکی حکومت ایرانی عوام کے فولادی عظم اور ارادے کے مقابل میں اپنی ناکامیوں سے جھنجلا کہ ایران کے خلاف ہر روز نئی پابندیوں کا اعلان کرتی ہے انہوں نے کہا کہ امریکہ کے اس قسم کے اگدامات اس بات کا ثبوت ہے کہ امریکہ سے پارٹیوں اور منطقی راستے اپنانے کی طوانائی رکھتا ہے انہوں نے کہا کہ امریکہ سبھی عالمی اور بین الاقوامی مسائل میں اپنی دادا گیری چلانا چاہتا ہے ترجمان مزارت خارجہ نے عالمی سامراج کے خلاف مجاہدت کے قوم دن کو جاری ہونے والے وائٹ ہاؤس کے شرمناک بیان کے بارے میں کہا کہ امریکہ ہمیشہ غیر محضب اور غیر سفارتی زبان سے کام لیتا ہے اور تاریخی حقائق میں تحریف کرنے کی کوشش کرتا ہے امریکی مزارت خزانہ نے اسلامی جمہوری ایران کے خلاف اپنی دشمنانہ پولسیوں کو جاری رکھتے ہوئے پیر کے دن ایران کے ایک سرکاری ادارے اور نو شخصیتوں کے نام پابندیوں کی فیرس میں شامل کرنے کا اعلام کیا ہے کچھ بات کریں گے امریکی چینی اشیاء پر آئید اپنے محصولات میں سے چند کو ہٹانے پر غور کر رہا ہے امریکی انتظامی امر کا جوازہ لے رہی ہے کہ گزشتہ ستمبر میں آئید کردہ اضافی پندرہ فیصد محصولات کو واپس دینا سود من رہے گا یا نہیں مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں امریکہ چینی اشیاء پر آئید اپنی محصولات میں سے چند کو ہٹانے پر غور کر رہا ہے اگر امریکی انتظامی نے ایسا کیا تو گزشتہ موسم گرمہ میں چینی اشیاء پر اضافی امریکی محصولات آئید کیے جانے کے آغاز کے بعد یہ اس نویت کا پہلا اقدام ہوگا امریکی میڈے کے مطابق امریکی انتظامی سمر کا جوازہ لے رہی ہے کہ گزشتہ ستمبر میں آئید کردہ اضافی پندرہ فیصد محصولات کو واپس لینا سود مند رہے گا یا نہیں امریکہ طبق کو رکھتا ہے کہ چین گزشتہ ماہ کے مذاکرات میں کیے گئے اپنے وعدے پورے کرے گا واضح رہے کہ چینی حکام نے مزید امریکی خزائی اشیاء خریدنے اور امریکی فکری اساسہ حقوق کی خلاف ورزیوں کا جائزہ لینے کی حامی بھری تھی اس کے ساتھ ہی ٹیک ٹی وی کے پاکستان سٹوڈیو سے فیل وقت اتنا ہی مزید خبروں اور updates کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی